रिवाडी के राओ तोलाराम स्टेडियम में चर रहे छे दिवस्यों दिवत्रे पुलिस वो चंदा सद्भावना खेलकूत पतियोवी का घस्मापन हो गया इस मोगे पर अतिरत पुलिस महानिदेशक रेलवे और कामाडो आलोक कुमार राय ने विच्चेता टीमों को पुरुषकार देगर समानित किया असकर में आपको बताना चाहूंगी कि इस प्रेटिवधिता में विप्रीने विद्रों के टीमें आई और रिमाणी दिवे एक गामों से मैंदाओं में बच्चों ने 5-12 वर्श के बच्चों ने बाए च्चों ने आपकाय वर्श के बच्चों के अलग टीम नहीं अभी देक के आपके वर्श सकूर्थ में इसको इक मैं टीमों स्वे किशच्चों के नहीं हो यह शियों की तरफ में की सधिका में चाहरों की सरस्थ में प्राइशी है और आपियों की तरफ मों टीमत्री इसक्ड़िटं की सुलय और सीश्या में ने ऐसम jij주र की ने और इस परदा में आपको अर्मुट्य थीपी बंगेर आई मैं आपको बहुत बात स्वागत करती हूं अबार एक करती हूं कि आपने हमारे सोटे से इमिटेशन को सिखार किया और चेंडिकर से चल कर आप यहां पर से इस प्रोग्राम की शोगा बढ़ाने के लिए नापनाएं हैं आपको बहुत बात स्वागत करती हूं और साथ ने डिस प्राद करती हूं को हमेशा तरियोग अब इसे सरकार की नकामी करें यहां फिर अधिकारियों की विली बगत और योगी की कायों में सरकार का कोई अंकुष नहीं रह गया इसे के चलते रेवाड जिले में और योगी कस्वा बावल और धारू हेडा में लगातार श्रमिकों में असल तोश के मामले सामने आ रहे हैं लेकिन श्रम भिभाग है कि मटरगस्ती तक सिमित नजर आ रहा है एक जो जिसके लिए वर्कर के लिए हम गए थे जिसको बैठा रखा था दिवार की तरफ मुझ करके मैंजमेंट ने उसको सस्पेंड विदाउट सेलरी एक दो महीने दे लिए कितने दिनों से काम कर रहे हैं यह लोग सब 15-15-20-20 साल से काम कर रहे हैं क्यों रोको दे यह सब क्या वज़े है इसके पीछे इसके पीछे यह यह वर्करों का बलब यहां ठीक से अजय चंदोलकर कर गी हैं हमारे जीम तो वह बस अपने कोई सरवे सरवा समझते हैं कुल बिला कि मनमानी की जा रही है कंपनी प्रबंदन की तरफ से अपना वह MP साइड के हैं वहीं से बंदे लाके बरती कर रहे हैं यहां जो बंदे हैं लोकल उनको कोई रोजगार नहीं जा रहा है वहां से कम से कम 500-200 बंदे ला चुके हैं अभी कितने कितने ऐसे लोग हैं जिनके साथ ज्यात्ती की बात आप कर रहे हैं विजडी पानी यहां की साथ-7-8-8 साल के यहां कुराने कैजिवल करमचारी है उनको ड्रेस देने की बजाए परमाने की बजाए बाहर से 500-500 किलोमिटर से MP से बंदे लाए जा रहे हैं यहां पर बिजडी पानी सब यहां का खराब हो रहा है आप यूनियन के प्रधान है क्या अधिकारियों से बाच्चित हुई इस बारे में बिल्कुल अधिकारी परसास्थान यहां आया हुआ है लेकिन परसास्थान भी कोई क्या दा वो नहीं दिखा रहा है दिल्चस्पी कोन अधिकारी आया है अब यहां पर डिप्टी लेबर कमिशनर और और यहां पर असिस्टेंट लेबर कमिशनर रिवाडी से अवासिंग जी आया हुए एस्टीम भी आये थे कल भी कोई नतीजा नहीं निकड़ा आप भी अब ही कितने वर्कर स्टाइक पर रहें आपके साथ कोई ध्यान नहीं दे रहा है लड़िकों की 45 पन परमानेंट वर्कर है और कैजूल भी है 200-300 वर्कर सभी स्टाइक पर रहे हुए शादी के तीन दिन बाद इस संबल में एक युवक सहीर दो लोगों की सड़क हाथ्से में दर्दनात मोथ हो गई बतादे कि मृतक युवक की शादी अब से तीन दिन पहले ही हुई थी बताया जा रहा है कि युवक उपने ससर के साथ ससराल से वापिस दोड़ रहा था तब रास्ते में ओवर्टेक करते वक्ट ट्रक की चपेट में आने से युवक की तो मोके पर ही मोत हो गई जबकि उसके ससर ने अस्पताल में दम दोड़ दिया यूपी में महिलाओं पर बढ़ते अपरात रुखने का नाम ही नहीं ले रहा ताजा मामला यूपी के संबल से सामनी आया है जहां शोच के लिए गई नबालिक की शोरी को उसी के गाउं से दो यूवक ने अगवा कर लिया यूपी के चंगल से छुटकर वहै अपने घर पहुची और मुख्या आरोपी की पहिचान कद परिजनों को आप विती बताई जिसके बाद परिजनों ने आरोपी को पकड़ लिया और उसकी चंब कर डुनाई की आरोपी को पुलिस को सौाप दिया गया